नमस्कार मैं संजी उसमन आप तेखना सुरू कर चुके हैं नियोज 24 बाइट उत्तर परदेश 2020-22 यानि कि उत्तर परदेश विधान सबाचुनाओं 2022 में दुर्से चरन का चुनाओं आज सुब यानि कि आज सुब शात वजे से सुरू हो चुका है जिसमें 9 जीलों के 55 विध होच देड़ साम 6 बजे तक परेंगे लेकिन चुनाओं आयों के तरफ से यह बताया गया है कि 6 बजे के बाद भी जो परते जो मत दाता बुट सेंटर के अंदर रहेंगे वे सब अपने मत का परियोग करेंगे तो कुल मिला कर देखा जाए तो पिछले चुनाओं में यानि साम तक भी कुछ भोटिंग और जादा होंगी और साम में भी 6 बजे के बाद भी कुछ भोट और पर सकते हैं अभी जो निर्वाचन आयोग का जो उत्तर परदेश के मुख निर्वाचन आयोग ने जो बात बताई है उसके अनुसार 586 इस बार परतियासी मैडान में है जिस सबसे जादा महिला परतियासियों की संख्या 79 बताई जा रही है आपकी जंकारी के लिए बता दे कि अभी चरण ऐसा लग रहा है कि पूरी तरह से कानून बेवस्था और और समी मुद्यों पर बात हो रही है और इसमी मुद्यों पर चुना हो रहे हैं लेकिन जनता सबसे सबसे ज्यादा पर रूटी यानि कि सबसे ज्यादा कानून बेवस्था पर ही अपने मता अधिकार का परियोग कर रहे हैं तो देखना होगा कि आगे आखिर होता क्या है साथी साथ एक बात और बता है कि यह कहा जाता है कि दूसरे चरण में जो नौ जिले हैं उसमें से अधिकार्शत सब पाया यानि कि उत्तर पर देश की जो दूसरी सबसे बड़ी राष्ट चर्क्रिये पार्टी है समाजवादी पार्टी जिसके मुख्या अख्लेस यादों है उस उनका ये सभी सीतों पे ज्यादा परभाव बताया जा रहा है तो देखना दिल्चस्प होगा कि दूसरे चर्ण का रुजान किस पार्टी के तरफ जाता है यह तो आज सामके छो बजे के बाद यानि कि जब चुनाव आज के समाप्त हो जाएंगे उसके बाद तो जो देखना होगा कि क्या पहले चरण में जो 2% कम मत्दान परे थे क्या इस चरण में भी वहीं होंगे या इस चरण में मत्दान के परतिसत की संख्या बढ़ जाएगे हमारी इस खबर पर भी नजर बनी हुई है कोई बड़े अपडेट आएंगे तो मैं आपको इस पर बताऊ कर लें अगर आमारे यह आपका आज का कोंटेंट पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए कोमेंट कीजिए और देखते रहे हैं न्यूटिपर भाई और मुझे यानि की संजीव सुमन को आग्यार दीजिए नमस्कार